Hello friends, welcome to Pratiyogita Darpan. मैं हूं प्रशांत। आज हम बात करने जा रहे हैं suicides in India के बारे में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपका, स्पेसिफिकली पेपर वन सोसाइटी के लिए, तो इसे हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। और एक्चुअल में एनसीआरबी के डेटा को अगर नोटिस किया जाए तो पिछले कुछ सालों में India में Suicides का एक ट्रेंड देखने को मिला है। कंसिस्टेंट ट्रेंड है Suicides का और ये राइजिंग ट्रेंड है। काफ़ी ज़्यादा वरीसम बात है। आइए इसे डिटेल में डिस्कस करते हैं पूरे टॉपिक को। सबसे पहले हम न्यूज़ देखेंगे। द हिंदू का आर्टिकल है, housewives makes up over 50% of India's female suicides. NCRB का डेटा जो कहता है वो ये कहता है कि India में जितनी फीमेल Suicides होती हैं उसमें 50% से ज्यादा housewives हैं। ये अगला आर्टिकल देखते हैं, after waves of COVID nineteen is economicdistress causing spike in suicide deaths in India. तीसरा आता है व्हाट्स किलिंग आवर स्टूडेंट्स। तो हम पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पर फीमेल Suicides को लेकर के, फार्मर Suicides को लेकर के और स्टूडेंट्स का जो Suicides है उस पर भी हम बात करेंगे, क्या-क्या फैक्टर्स इसके पीछे काम करते हैं और क्या रीजंस हो सकते हैं इन Suicides के और कैसे इन्हें डील किया जा सकता है। अब सबसे पहले हम न्यूज़ पे बात करते हैं कि हाल फिलहाल में टेंथ सितंबर को World Suicide Prevention Day celebrate किया गया और ये जो डे है ये ऑब्जर्व किया जाता है कई सालों से और इसका जो मेन पर्पस होता है वो है to raise awareness about suicides. अब ये जो दिन है basically World Suicide Prevention Day, ये 2003 से ऑब्जर्व किया जा रहा है। अब जब ये 2023 में ऑब्जर्व किया गया तो यहाँ पर एक खास बात देखने को मिली कि India में जो फीमेल Suicides हैं, इन फीमेल Suicides में housewives के जो नंबर हैं वो काफी ज्यादा हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं World Suicide Prevention Day के बारे में। ये 2003 से ऑब्जर्व किया जा रहा है और ये basically International Association for Suicide Prevention ने स्टार्ट किया था along with the collaboration of WHO, IASP as well as WHO ने कोलैबोरेशन में इस डे की शुरुआत की थी। और इस डे का जो मेन पर्पस था that is to raise awareness about suicides and reduce stigma surrounding the suicides. जैसे सुसाइड की अगर कोई बात भी कर लेता है तो लोग, जैसे India में अगर बात की जाए तो ऑलरेडी मेंटल हेल्थ के लिए लोग बहुत ज्यादा फोकस नहीं करते हैं, ठीक है। किसी की मेंटल हेल्थ अगर खराब भी होती है तो लोग डायरेक्टली पागल घोषित कर देते हैं। तो सुसाइड के आसपास भी कुछ ऐसा ही स्टिग्मा है। अगर कोई बहुत एंजाइटी फेस कर रहा है या फिर कोई बहुत ज्यादा किसी का बुरा टाइम चल रहा है और काफी ज्यादा डिप्रेशन फेस कर रहा है तो सुसाइडल थॉट्स आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर कोई सुसाइड करने की बात कर देता है तो ऐसे में जो सराउंडिंग लोग हैं ना, उन्होंने अपने दिमाग में एक स्टिग्मा बैठाया हुआ है। वो डायरेक्टली बोल देंगे कि पागल हो गया या इस तरीके का जो थॉट प्रोसेस है काफी ज्यादा कहना चाहिए कि छोटा थॉट प्रोसेस है। तो इससे डील करना और इसके बाद सुसाइड के अगेंस्ट एक अवेयरनेस को बढ़ाना, basically World Suicide Prevention Day इन सारे ऑब्जेक्टिव्स के साथ में काम करता है।
अब रिसेंट डेटा की अगर बात की जाए तो यहाँ पर हमने कुछ ट्रेंड्स देखे, जैसे housewives जो हैं, housewives India के फीमेल सुसाइड जो है उसमें housewives के नंबर्स काफी ज्यादा हैं। अब काफी ज्यादा की अगर यहाँ बात की जाए तो टू बी प्रिसाइज 51% है, और ये डेटा है 2021 का। एनसीआरबी का डेटा ये कहता है कि जितने India में फीमेल सुसाइड 2021 में देखे गए उसमें से 51% housewives थी। इसके अलावा एक और चीज यहाँ पर देखी गई कि India में जो टोटल Suicides होती हैं उसके 15% जो है ये housewives के नंबर्स हैं। अब यहाँ पे एक जो ट्रेंड देखा गया वो ये देखा गया कि सर्टेन स्टेट्स में सुसाइड जो है वो ज्यादा हैं, जैसे तमिलनाडु है, तेलंगाना है, कर्नाटका है। यहाँ पर इस सर्टेन कैटेगरी में कुछ ज्यादा Suicides देखी गई, इंक्लूडिंग केरला। और ये जो वेरिएशन है ये काफी ज्यादा है, आगे हम पूरा मैप पर देखेंगे। अब housewives की बात करें यहाँ पर तो ये जो डेटा है ये क्या बताता है? एनसीआरबी के डेटा के अकॉर्डिंग जो फीमेल Suicides हैं उसमें 51% तो housewives है, तो कुछ तो इश्यूज फेस कर रहे होंगे ना, क्यों ये स्टेप लेने की जरूरत पड़ती है, वाई? तो हम इस वाई को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला आता है लिमिटेड मोबिलिटी। अब स्पेसिफिकली रूरल एरिया की अगर बात की जाए, अर्बन एरियाज में तो फिर भी जो वुमेन्स की मोबिलिटी है वो काफी अलग लेवल की है। रूरल एरियाज की बात की जाए तो वुमेन्स को अकेले ट्रैवल नहीं करने दिया जाता, उन्हें कहीं भी जाना हो तब भी कोई ना कोई हमेशा साथ में जाता है। तो मोबिलिटी काफी ज्यादा लिमिटेड हो जाती है, खुद के लिए बहुत ज्यादा टाइम नहीं मिलता है, इंडिपेंडेंस नहीं है। इसके बाद सेकंड आता है रेस्ट्रिक्टेड फाइनेंशियल ऑटोनॉमी। अब शादी के बाद जनरली रूरल एरियाज में ये चीज देखी गई है कि वुमेन्स काम नहीं कर पाती हैं, अगर इन केस वो पढ़ी लिखी भी हैं तब भी वो काम नहीं कर पाती हैं। स्पेसिफिकली यहाँ पर रूरल एरियाज की बात करें तो, तो फाइनेंशियल डिपेंडेंसी यहाँ पर पैदा हो जाती है एक तरीके की, और जो उनकी ऑटोनॉमी है ना काफी ज्यादा कम हो जाती है, क्योंकि उन्हें डिपेंडेंट रहना पड़ता है अपने इन लॉज पर या अपने हस्बैंड्स पर फाइनेंसेस के लिए। तो ये भी अपने आप में एक रेस्ट्रिक्शन काफी बड़ी हो जाती है। इसके बाद मैरिटल कंट्रोल, ऑब्वियस सी बात है, Indian society is a patriarchal society. Well in that case काफी ज्यादा कंट्रोल भी फेस करना पड़ता है वुमेन्स को। मतलब एक्चुअली जो भी इन लॉज ने या हस्बैंड ने बोल दिया उसे फॉलो करना ही करना है, और बहुत रिलीजियसली फॉलो करनी होती है ये चीजें, तो ये कंट्रोल काफी ज्यादा लाइक एट टाइम्स फ्रस्ट्रेटिंग होता है। इसके बाद अब्यूज, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे सेक्सुअल हो, चाहे इमोशनल हो। लास्टली किसी की मदद मांगने के लिए, किसी की मदद मांगने के लिए बहुत ही ज्यादा रिलक्टेंट होते हैं, बहुत संकोच करते हैं। और कई बार तो होता है ना कि आप एंजाइटी फेस कर रहे हो या फिर आप होता है कि बहुत डिप्रेसिंग थॉट्स फेस कर रहे हो, तो आप किसी से शेयर भी नहीं करना चाहते हो। Reason being people do start laughing, उन्हें लगता है कि क्या है, मतलब ये छोटी सी प्रॉब्लम फेस नहीं कर पा रहे हो। बट हर किसी के लिए अपनी अपनी प्रॉब्लम्स अलग होती हैं, हर किसी को अपनी अपनी प्रॉब्लम्स अपने अकॉर्डिंग फेस करनी पड़ती है। कुछ लोगों को शायद जो प्रॉब्लम्स बड़ी लगती होंगी, शायद दूसरे लोगों को वो प्रॉब्लम्स छोटी लगती होंगी। तो ऐसा जरूरी नहीं है सबको अपनी प्रॉब्लम्स बड़ी लगती हैं। और कई बार आप जब अपने कंफर्ट जोन से बाहर आके अपनी प्रॉब्लम्स को फेस करते हो तब आपको पता पड़ता है कि ये प्रॉब्लम कितनी बड़ी है। जो एक्चुअल में सफर कर रहा है वही समझ सकता है इस चीज को। तो जनरली क्या पीपल आर जजमेंटल, वो मतलब जज करने लगते हैं कि you can't deal with this situation और बहुत छोटी सी सिचुएशन है। और इसके बाद बहुत से लोग लाइक हंसने भी लगते हैं कि क्या है, इतनी छोटी सी प्रॉब्लम के लिए तुमने तमाशा बना दिया है। दिस इज द रीजन कि people are not even asking for help. वो बता भी नहीं सकते किसी को कि वो कितना एंक्शियस हैं या फिर कितना डिप्रेसिंग थॉट्स फेस कर रहे हैं, या फिर हो सकता है कि उन्हें सुसाइडल थॉट्स भी आ रहे हों, डिप्रेस्ड हों, और हो जाता है ऐसा। इट्स प्रीटी नॉर्मल बिकॉज हम इंसान हैं, हमारे अंदर इमोशंस हैं, लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं और कई बार हम उनसे डील नहीं कर पाते हैं। और ये वही टाइम होता है जब इंसान डिप्रेस हो जाता है या फिर बहुत लो फील करता है। और इसी टाइम पर सबसे ज्यादा आपको लोगों की हेल्प की जरूरत होती है, आपको घूमने फिरने की जरूरत होती है, आपको बाहर जाने की जरूरत होती है, आपको किसी से बात करने की जरूरत होती है। और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ये चीजें कई बार मिल नहीं पाती है, ये हो नहीं पाती है, and that is the reason कि लोग अपनी बात शेयर ही नहीं कर पाते हैं, इतना ज्यादा एंक्शियस होते हैं और इतना ज्यादा पैनिक कर जाते हैं अपनी चीजों को लेकर के और इतना ज्यादा डिप्रेस हो जाते हैं कि उन्हें सुसाइड जैसा स्टेप लेना पड़ जाता है। तो ये कुछ हमने फैक्टर्स की बात की कि housewives के केस में ये चीजें क्यों देखी जाती हैं। काफी सारे फैक्टर्स हैं कि उनकी जो एक्चुअल में फ्रीडम है काफी ज्यादा रेस्ट्रिक्ट हो जाती है, फाइनेंशियली डिपेंडेंट होती हैं, इसके बाद इन लॉज या फिर हस्बैंड की हर एक बात माननी पड़ती है। कई बार जैसे स्पेसिफिकली रूरल एरियाज में देखा जाता है, सर्टेन केसेस में domesticviolence के भी केसेस देखे जाते हैं और ये अर्बन एरियाज में भी देखा जाता है। ऐसा कुछ नहीं कि सिर्फ रूरल एरियाज की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ऐसा तो है नहीं। इसके बाद लोग हेल्प भी नहीं मांगने के लिए तैयार होते हैं। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं, ये सारे फैक्टर्स कुछ इस तरीके से काम करते हैं कि लोग सुसाइड जैसा स्टेप लेने के लिए भी तैयार हो जाते हैं, क्योंकि डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है और हेल्प कोई कर नहीं रहा है और शायद उन्हें आगे लाइफ जीने की इच्छा भी खत्म हो जाती है, क्योंकि इतना ज्यादा अब्यूज और इतना ज्यादा डिपेंडेंसी हो जाती है कि उन्हें लगता है कि suicide is the only way out. अब यहाँ पर रूरल एरियाज की अगर हम बात करें तो रूरल एरियाज में आप देखेंगे कि पेस्टिसाइड्स वगैरह बहुत इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। रीजन बीइंग फार्मिंग कम्युनिटी पूरा पूरा रूरल एरियाज में ही रहता है, तो वहां पर पेस्टिसाइड्स वगैरह जैसे जो भी पॉइजन्स हैं बहुत इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, तो लोग उनका यूज करके होता है ना सुसाइड अटेम्प्ट कर लेते हैं। अर्बन एरियाज में भी कई सारी चीजें हैं, जैसे आप for the example railway track, सबसे ज्यादा मतलब इजीली लोगों को लगता है कि सुसाइड अटेम्प्ट करना है तो रेलवे ट्रैक पे जाके लेट जाओ या किसी ऊंची बिल्डिंग से छलांग मार दो, ठीक है। बट मुझे लगता है कि इससे ज्यादा शायद दिलेरी वाला काम हो सकता है कि आप एक बार किसी अपने से बात करें या फिर आप किसी साइकियाट्रिस्ट से बात करें और एटलीस्ट सीक सम हेल्प। शायद आप जिन थॉट्स की वजह से सुसाइड करने का डिसीजन ले लेते हो शायद वो इतने जरूरी हो ही ना, शायद वो चीज इतनी जरूरी हो ही ना जो आपको इतना ज्यादा ट्रबल कर रहे हैं। Suicide is a big decision. आइए आगे हम फिगर्स की बात कर लेते हैं। जो स्टेट्स हैं, स्टेट्स में भी जैसे हमने बात की थी कि स्टूडेंट्स जो हैं, स्टूडेंट सुसाइड काफी ज्यादा देखने को मिले हैं पिछले कुछ सालों में, उस पर भी हम बात करेंगे कौन-कौन से फैक्टर्स काम करते हैं। बट ये जो स्टूडेंट्स के Suicides हैं ना, ये सर्टेन स्टेट्स में कंसंट्रेटेड है। ओवरऑल India में Suicides होते हैं, लेकिन सर्टेन स्टेट्स में ये नंबर्स जो हैं काफी ज्यादा हैं। Maharashtra, Madhya Pradesh, then Tamil Nadu, then Karnataka, then Odisha.
इन सर्टेन स्टेट्स में काफी ज्यादा स्टूडेंट Suicides हर साल देखने को मिलते हैं। और आपने रिसेंटली देखा होगा कि कोटा में भी आपको हर साल कुछ न्यूज Suicides की देखने को मिलती हैं। और कोटा का फैक्टर ये होता है कि पढ़ाई का जो प्रेशर है, एकेडमिक्स का जो प्रेशर है, बच्चे नहीं फेस कर पाते हैं और शायद उन्हें ये एक्सट्रीम स्टेप लेना पड़ता है। एनसीआरबी के डेटा की माने तो आप यहाँ ये फिगर आप देख सकते हैं कि Suicides में एक ट्रेंडिंग सिचुएशन हमें देखने को मिल रही है और ये पॉजिटिव ट्रेंड है। हर साल जो Suicides के नंबर्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, they are rising. और एक चिंताजनक सिचुएशन है, एक वरीसम बात है ये कि लोग हेल्प नहीं मांग रहे हैं, लोग बात नहीं करना चाहते हैं और सुसाइड अटेम्प्ट कर ले रहे हैं, ठीक है। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक Suicides के आसपास एक स्टिग्मा है। आप अगर किसी को बोलेंगे कि मुझे सुसाइडल थॉट्स आते हैं तो most of the people are like कि अभी क्यों आते हैं, ये बहुत छोटी सी प्रॉब्लम है और ये बहुत इजीली सॉल्व हो सकती है, ठीक है। और कुछ महान लोग तो इनफैक्ट आपके ऊपर हंसने लगेंगे कि अरे पागल है क्या, बट जेन्युइनली शायद आप जिन चीजों को फेस कर रहे हैं उन्हें एक बहुत समझदार या एक बहुत एजुकेटेड बंदा ही समझ सकता है। हर आदमी के बस की बात नहीं है उन्हें समझना। That's why I am telling कि लोग हेल्प मांगने से डरते हैं, बट एक्चुअल में उन्हें ये नहीं पता कि हेल्प मांगनी किससे है। वो शायद चाहते भी हैं कि वो हेल्प मांगे, बट सोसाइटी में हर कोई आपकी मेंटल कंडीशन नहीं समझ सकता है, ठीक है। They are not even trained कि वो समझे। इसीलिए तो हमने साइकोलॉजिस्ट बिठाए हुए हैं। ये साइकोलॉजिस्ट जो हैं, इनका काम ही एक्चुअल में आपकी मेंटल सिचुएशन को समझना है कि आप क्या चीजें फेस कर पा रहे हैं। Suicide is a big decision. तो बेसिकली ये एक ट्रेंड जो है, राइजिंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है India में, और सीधी बात है कि काफी सारे इश्यूज हैं इसके पीछे। एंड लास्टली लोग शायद हेल्प भी नहीं मांगना चाहते हैं। अब यहाँ पर हमने दो फैक्टर्स जो और डिस्कस किए थे अपार्ट फ्रॉम housewives, यहाँ पर हमने फार्म्स, फार्मर्स के भी काफी ज्यादा Suicides की बातें सुनी हैं और काफी ज्यादा न्यूज पढ़ी है। इसके अलावा स्टूडेंट्स के भी हम आए दिन जो Suicides हैं स्टूडेंट्स के, उसकी भी न्यूज हम देखते रहते हैं, तो उस पर भी हम बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो फैक्टर्स काम करते हैं उसमें आता है agricultural distress and financial issues. अब एक्चुअल में कई बार जो है फार्मर्स अपने जो सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज होते हैं उसके लिए एक्चुअल में मनी लेंडर से लोन ले लेते हैं। एंड सपोज क्रॉप अगर फेल कर जाती है या मौ-, मतलब टाइम पर बारिश नहीं होती और क्रॉप फेल हो गई या ठीक से आउटपुट नहीं निकला तो वो पैसा वापस नहीं कर पाते हैं। और कई बार होता है कि दो या तीन सीजन बैक टू बैक ठीक से बारिश नहीं होती और क्रॉप्स फेल कर जाती हैं। वेल इन that case उनके ऊपर जो लोन है एज वेल एज जो इंटरेस्ट है वो इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो वापस ही नहीं करने का सोच पाते और शायद उन्हें सुसाइड का डिसीजन लेना पड़ जाता है ऐसे केस में, क्योंकि लोकल मनी लेंडर्स का जो इंटरेस्ट रेट है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, बहुत ही ज़्यादा। बैंक के केस में तो क्या है कि इंटरेस्ट रेट भी कम है और कई बार अगर प्रॉपर क्रॉप फेलियर दिखा जाता है और मतलब बहुत ही ज़्यादा इरेगुलर मानसून देखा जाता है तो गवर्नमेंट खुद भी कोशिश करती है कि फार्मर्स का जो लोन वेवर है वो दे दिया जाए, फार्मर्स को लोन वेवर दे दिया जाए और उनका कर्ज माफ कर दिया जाए। बट प्राइवेट मनी लेंडर्स के केस में ये चीज़ नहीं हो पाती। एक तो उनका इंटरेस्ट हाई, ऊपर से वो एक रुपया ना छोड़े अपना, तो उस प्रेशर को फेस फार्मर्स नहीं कर पाते हैं। अगर बैक टू बैक दो या तीन सीजन उनकी क्रॉप फेल कर जाती है तो इतना ज्यादा कर्ज हो जाता है कि वो सुसाइड कर लेते हैं। और ये ज्यादा as in we are talking about farmers, शायद एक से दो लाख का कर्ज हो जाता है और इसी में उन्हें सुसाइड करना पड़ जाता है, आप सोचिए। फिर आता है एकेडमिक प्रेशर। तो जो स्टूडेंट्स का है, बेसिकली स्टूडेंट्स का एक्चुअल में स्पेसिफिकली आप देखेंगे जो बड़ी सिटीज है वहां पर काफी ज्यादा Suicides होते हैं। रीजन बीइंग पॉपुलेशन भी ज्यादा है, बट Suicides भी वहां पर ज्यादा देखे गए हैं कंपैरेटिवली। आप देखेंगे दिल्ली, बॉम्बे, बैंगलोर, यहाँ पर ज्यादा Suicides हैं अगर नियर बाय सिटी से कंपेयर किया जाए तो। अब बात करें एकेडमिक प्रेशर की, स्टूडेंट्स जो सुसाइड करते हैं उसका रीजन है एकेडमिक प्रेशर। आप जाते हैं और आप जैसे आपके पेरेंट्स हैं चाहते हैं कि आप डॉक्टर बने, आप इंजीनियर बने, आप लॉयर बने, आप कंपटीशन के एग्जाम्स फाइट कर रहे हैं, आप कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए एग्जाम्स फाइट कर रहे हैं। आप देखते हैं कि कई सारे स्टूडेंट्स आपके साथ में पढ़ते हैं, आप काफी मेहनत करते हैं, आप रिजल्ट्स नहीं दे पा रहे हैं, आप और ज्यादा मेहनत बढ़ाते हैं, आप फिर भी रिजल्ट्स नहीं दे पाते हैं। इसके बाद आप नर्वस हो जाते हैं और वो प्रेशर जो है, नर्वस होने के बाद और थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की कमी के बाद उस प्रेशर को फेस करना और ज्यादा भारी पड़ता है। और परफॉर्मेंस प्रेशर एक्चुअल में जितना ज्यादा प्रेशर लिया जाएगा परफॉर्मेंस उतना ही डाउनग्रेड होता चला जाता है। और यहीं पर बच्चे आके अपना कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं और उस एकेडमिक प्रेशर में सस्टेन ही नहीं कर पाते हैं कि भाई साल भर में कोर्स भी खत्म करना है, रिवाइज भी करना है और एग्जाम क्रैक भी करना है। तो ये सारी चीजें साथ बाय साथ चलती हैं और जब ये साथ चलती हैं और आप थोड़ा सा भी अगर पिछड़ गए तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाते हैं, ठीक है। और यहीं पे कॉन्फिडेंस टूटना शुरू हो जाता है बच्चों का। तो इसीलिए एकेडमिक प्रेशर कई बार वो फेस नहीं कर पाते हैं और उन्हें ये ड्रास्टिक स्टेप लेना पड़ता है सुसाइड का। इसके बाद मेंटल हेल्थ इश्यूज। अब एक्चुअल में डायरेक्टली कोई भी सुसाइड का डिसीजन ले ले, ये पॉसिबिलिटी है क्या? कोई अच्छा खासा हंसता खेलता हेल्दी इंसान सुसाइड करने जा सकता है क्या? Not at all, बिल्कुल नहीं। ये शुरुआत होती है यहां से। एक्चुअल में आप कई बार लाइफ में डिसअपॉइंट होते हो, कई बार होता है कि आपको काफी बुरा टाइम फेस करना पड़ता है, डिसअपॉइंट होना पड़ता है, आपकी चीजें आपके हिसाब से नहीं होती, आपको सक्सेस टाइम पर नहीं मिलती, आप जो कर रहे होते हो पूरी मेहनत करते हो फिर भी आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो ये जो डिसअपॉइंटमेंट फेस करनी पड़ती है, ये धीरे धीरे सैचुरेशन आती है एक इसकी। आप मल्टीपल डिसअपॉइंटमेंट फेस करते हो, आप जिस काम में हाथ डालते हो शायद आप वहां फेल हो जाते हो, और ऐसा कई बार देखने को मिलता है, काफी लोगों ने मल्टीपल फेलियर्स देखे हैं एक सक्सेस मिलने से पहले। तो जब आपको कंटिन्यूअसली डिसअपॉइंटमेंट्स फेस करनी पड़ती हैं, चाहे वो करियर वाइज हो, चाहे वो हेल्थ वाइज हो, चाहे फैमिली इश्यूज हो, चाहे रिलेशनशिप इश्यूज हो, आप कंटिन्यूअसली अगर वहां पर डिसअपॉइंटमेंट्स फेस करते हो तो एक सर्टेन टाइम पे आके आप थोड़ा सा डिप्रेस होते हैं और मेंटल हेल्थ इश्यूज की शुरुआत होती है, ठीक है। आपको एंजाइटी इश्यूज रहेंगे, इसके अलावा आपको एंगर इश्यूज रहेंगे, क्योंकि ये इतनी सारी जो डिसअपॉइंटमेंट्स आपने लाइफ में फेस की हैं, ये कभी ना कभी तो कंसंट्रेट होके, इकट्ठा होके और कुछ ना कुछ तो इफेक्ट करेंगी ना। तो यहां से शुरुआत होती है मेंटल हेल्थ इश्यूज से। और ये मेंटल हेल्थ इश्यूज जब ये डिप्रेशन में कन्वर्ट हो जाते हैं, आप बहुत ज्यादा सोचने लगते हैं चीजों को लेकर के, और जब डिप्रेस होने लगते हैं और ये डिप्रेसिंग थॉट्स फाइनली कल्मिनेट करते हैं सुसाइड में।
क्योंकि आपको यही लगेगा कि यार मतलब आप कंटिन्यूअसली सोचते रहेंगे और बहुत ज्यादा सोचेंगे हर चीज के बारे में, और आपके जो भी फेलियर्स होंगे या जो भी डिसअपॉइंटमेंट्स होंगी लाइफ की, आप कंटिन्यूअसली उसके बारे में सोचते रहेंगे, दिन रात आपके दिमाग में वही घूमेगा। और एक सर्टेन टाइम पे जब आप आएंगे, आपका जो है, आप घर से बाहर नहीं निकलते हैं, आप किसी तरह की एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आप अपने खाने पे फोकस नहीं कर रहे हैं, आप अपने फ्रेंड्स या फिर अपने फैमिली मेंबर से बात नहीं करते हैं, और हमेशा आप अपना एक थॉट प्रोसेस में घूमते रहते हैं, आपका दिमाग जो है उस थॉट प्रोसेस में लगा हुआ रहता है, आप कंटिन्यूअसली वही बातें सोचते रहते हो। और जब आप कंटिन्यूअसली वही बातें सोचते रहेंगे तो यहाँ पर मेंटल हेल्थ खराब होने लगती है। मेंटल हेल्थ खराब होने लगेगी धीरे धीरे, कहीं ना कहीं it will turn into depression. और डिप्रेशन की वजह से, डिप्रेशन की वजह से एक सर्टेन टाइम ऐसा आएगा जब आपको लगेगा कि suicide is the only way out. तो शुरुआत होती है मेंटल हेल्थ इश्यूज से, ना कि डायरेक्टली कोई भी हंसता खेलता इंसान जाके सुसाइड कर लेता है। इसके बाद फैमिली प्रेशर। अब कई बार आप देखेंगे कि स्टूडेंट्स के केस में भी फैमिली प्रेशर बहुत ज्यादा होता है परफॉर्म करने के लिए कि आपको X Y Z I I T में जाना है, आई I am में जाना है, एम्स में जाना है, या फिर किसी अच्छे यूनिवर्सिटी में जाना है, कुछ भी एक्स वाई जेड डिग्री के लिए। तो फैमिली कई बार इतना प्रेशराइज कर जाती है और स्टूडेंट्स उसके अकॉर्डिंग परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, और एक सर्टेन टाइम में उन्हें लगता है कि हमारी फैमिली हमसे डिसअपॉइंट हो, इससे अच्छा है कि हम सुसाइड कर लेते हैं। तो इस तरीके का जो फैमिली प्रेशर होता है, कई बार वो भी काइंड ऑफ रीजन होता है बच्चों के Suicides का। इसके बाद आता है साइबर बुलिंग। अब स्पेसिफिकली यंग गर्ल्स के केस में ये चीज बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, cyber bullying. Cyber bullying as in आपका जो भी सोशल मीडिया है, जो भी इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, इन सब सोशल मीडिया पर काफी सारे एंटी सोशल एलिमेंट्स भी मौजूद रहते हैं और इन्हें कुछ नहीं है, इन्हें होता है कि शरीफ बच्चों को या बच्चियों को टारगेट करना होता है, ठीक है। अब उनसे बात करिए आप, और अगर आप बात नहीं करेंगे तो वो गाली गलौज शुरू कर देते हैं, अब्यूज करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, स्टॉक करते रहते हैं continuous. That's what is cyber bullying. इसके बाद आता है आइसोलेशन एंड लोनलीनेस। अब एक्चुअल में ये जो मेंटल हेल्थ इश्यूज की शुरुआत होती है ये यहाँ से होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप ना तो अपनी प्रॉब्लम किसी से डिस्कस करना चाहेंगे, ना आपके मन में क्या चल रहा है आप बताएंगे, ना आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करेंगे, ना ही आप अपने फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करेंगे। आप बस अपनी जो डिसअपॉइंटमेंट्स हैं उनके बारे में कंटिन्यूअसली सोचते रहेंगे और सोचते रहेंगे तो मेंटल हेल्थ इश्यूज जो हैं, मेंटल हेल्थ इश्यूज तो आएंगे ही ना। रीजन बीइंग आप अकेलापन, आइसोलेशन, लोनलीनेस, आप वो चीज एंजॉय करने लगते हैं। रीजन बीइंग आप अपनी पुरानी चीजों को बार बार सोच पाते हैं, आप इसलिए किसी से बात करना पसंद ही नहीं करते। और जब ऐसा, ऐसा स्टेज आता है तो इस स्टेज के बाद जो अगला स्टेज है वो मेंटल हेल्थ इश्यूज ही है। ये कब डिप्रेशन में बदल जाएगा पता ही नहीं पड़ेगा। डिप्रेशन की सबसे खास बात यही है, आप डिप्रेशन में जब पहुंच जाते हैं ना तब समझ में आता है कि a person is already depressed.
शुरुआत में किसी को भी पता नहीं पड़ता कि they are moving towards depression. जो ओवर थिंकिंग है एंड स्पेसिफिकली लोनलीनेस के साथ में कि आप आइसोलेटेड होकर के ओवर थिंकिंग करते रहेंगे, करते रहेंगे और कब आप डिप्रेशन में पहुँच जाएँगे आपको अंदाजा भी नहीं लगेगा। तो आइसोलेशन और लोनलीनेस भी बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि आप अगर थोड़ा भी नेगेटिव कोई सोचता है ना और अगर वो आइसोलेटेड है तो नेगेटिविटी प्रिवेल करेगी और वो नेगेटिविटी कहीं ना कहीं डिप्रेशन की तरफ लेकर जाएगी। और क्योंकि हम ये चीज मान सकते हैं कि लाइफ में जब बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट्स फेस करनी पड़ती हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि whenever a person is isolated तो नेगेटिविटी प्रिवेल कर सकती है, बहुत हायर चांसेस हैं। रीजन बीइंग लाइफ में कई सारी डिसअपॉइंटमेंट्स फेस की हैं और यहाँ से शुरुआत होती है मेंटल हेल्थ इश्यूज की, जो कि ले जाते हैं सुसाइड की तरफ। फिर substance abuse as well as relationship issues. अब कई बार क्या होता है, आपने देखा होगा कि रिलेशनशिप में लोग बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े और वो सब चलता रहता है, एक दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश करते हैं, जब नहीं हो पाता है तो लड़ाई शुरू हो जाती है, लड़ाई शुरू हो जाती है, लड़ाई बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो कई बार हीट ऑफ द मोमेंट में भी लोग, अ, रिलेशनशिप इश्यूज की वजह से सुसाइड जैसा स्टेप ले लेते हैं। इसके बाद आता है सब्सटेंस अब्यूज। अब एक्चुअल में कई बार ऐसा देखा गया है कि कुछ जो हार्ड ड्रग्स हैं, जो केमिकल्स हैं, जो ड्रग्स की तरह यूज किए जाते हैं, इनका हेल्थ, मेंटल हेल्थ पर बहुत बुरा असर पड़ता है। मेंटल हेल्थ पर इनका बहुत बुरा असर पड़ता है। और जब लोगों को लगता है कि दे आर एडिक्टेड, जब लोगों को लगता है कि दे आर एडिक्टेड, तो एडिक्शन किसी को भी ऐसा लगेगा ना कि हम अगर सब्सटेंस अब्यूज कर रहे हैं तो we should not be addicted, ठीक है। और किसी को भी लगेगा कि नहीं यार ये तो एडिक्शन है, मुझे छोड़नी है, बट इतना आसान नहीं होता है। रिहैब इसीलिए तो जाते हैं लोग, जिन्हें नशे छोड़ने होते हैं, जिन्हें सब्सटेंस अब्यूज को छोड़ना होता है, वो रिहैब क्यों जाते हैं? क्योंकि काफी पॉजिटिव एनवायरनमेंट होता है, काफी सपोर्टिव एनवायरनमेंट होता है, काफी सारे साइकियाट्रिस्ट वगैरह वहाँ पर होते हैं आपकी हेल्प करने के लिए। तब जाके चीजें थोड़ी-थोड़ी आगे बढ़ती हैं और आप सब्सटेंस अब्यूज को आ-, लाइक छोड़ पाते हैं। अब कोई बंदा सडनली डिसाइड करता है कि मुझे कल से किसी भी तरह का सब्सटेंस अब्यूज नहीं करना है और सडनली नेक्स्ट डे किसी तरह का मोटिवेशन नहीं है और उसने फिर से वो सब्सटेंस अब्यूज किया, चार दिन में फ्रस्ट्रेट हो जाएगा वो, चार दिन में फ्रस्ट्रेट हो जाएगा कि मैं कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। और ये एक बहुत बड़ा रीजन हो सकता है कि ये फ्रस्ट्रेशन कब मेंटल हेल्थ इश्यूज की तरफ उसे ले जाएगी और कब डिप्रेशन में ले जाएगी। एक सर्टनली एक थॉट आएगा ही आएगा एक सर्टन टाइम पर कि मैं नशे नहीं छोड़ पा रहा हूँ, I am addicted and suicide is the only way out. तो ये हमने सारे फैक्टर्स डिस्कस किए कि कौन-कौन से फैक्टर्स इस तरीके की मेंटल स्टेट की तरफ ले जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। अब गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की बात कर लेते हैं, क्योंकि एनसीआरबी का हमने डेटा देखा, पिछले पाँच साल का trending डेटा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि गवर्नमेंट ने भी इस इशू को बहुत सीरियसली लिया होगा। तो यहाँ पर सबसे पहला है mental health care act, Kiran helpline, Manodarpan initiative, national suicide prevention strategy. तो ये चार गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स स्पेसिफिकली सुसाइड के लिए हैं। अब यहाँ पर वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, हमने पूरा इशू डिस्कस किया। अब ऑब्वियस सी बात है कि वुमेन्स के केस की अगर बात की जाए तो कुछ हम सर्टेन मेजर्स ले सकते हैं जो वुमेन सुसाइड को कम करने में हमारी हेल्प करेंगे। जैसे सबसे पहला आता है एआई पावर्ड स्किल डेवलपमेंट। अब जैसा कि हमने देखा था, एक फाइनेंशियल डिपेंडेंसी जो होती है, स्पेसिफिकली हम इंडियन सोसाइटी की वुमेन्स की बात कर रहे हैं, तो बहुत हायर चांसेस होते हैं कि शादी के बाद women's are dependent on either in laws और the husband, they are financially dependent. तो हम कहीं ना कहीं स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चला सकते हैं जिससे फाइनेंशियल डिपेंडेंसी थोड़ी सी कम हो, क्योंकि अगर फाइनेंसेस इस चीज का रीजन बन सकते हैं, सुसाइड का रीजन बन सकते हैं फाइनेंसेस या फाइनेंशियल डिपेंडेंसी, तो स्किल डेवलपमेंट से उनकी हेल्प की जा सकती है। इसके बाद आता है मेंटल हेल्थ केयर के लिए चीजें को एक्सेसिबल बनाना, और इसके लिए हमें सबसे पहले जो हेल्थ, मेंटल हेल्थ के सराउंडिंग जो स्टिग्मा है ना, हमें इसे एड्रेस करना पड़ेगा। रीजन बीइंग, India में अगर आपने मेंटल हेल्थ केयर की बात कर दी और अगर बोल दिया कि भैया मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है, आदमी सीधे पागल घोषित कर देता है। That's how we Indians deal with mental health issues. तो इसीलिए यहाँ पर अवेयरनेस काफी ज्यादा जरूरी है कि हमेशा मेंटल हेल्थ खराब होने का मतलब ये नहीं होता कि इंसान पागल है, पहली बात। दूसरी बात कि जो मेंटल हेल्थ केयर के इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी एक्सेसिबिलिटी को हमें इंप्रूव करना पड़ेगा। Lastly, certain legislations and regulations can be provided जिससे कि जो सारे फैक्टर्स हमने डिस्कस किए उन्हें एड्रेस किया जा सके। तो ये थी हमारी आज की discussion about suicides in India. काफी होलिस्टिक डिस्कशन रही हमारी, और हमने housewives के सुसाइड, स्टूडेंट्स के सुसाइड और फार्मर सुसाइड पर डिस्कशन की, एनसीआरबी का डेटा देखा और जो फैक्टर्स काम करते हैं जो कि suicides की तरफ इंसान को ले जाते हैं, हमने उन्हें डिटेल से डिस्कस किया। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you, thanks for watching and please do subscribe and share the video. Thank you.